नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपके YouTube channel top trending GK में। दोस्तों, Group D 2019 का जब आपने आवेदन किया था उस समय आपकी जो फॉर्म फ़ी थी वो पाँच सौ रुपये आपकी फॉर्म फ़ी है वो रखी गई थी मैक्सिमम कैंडिडेट के लिए। बाकी कैटेगरी वाइज यहाँ पर आप देख सकते हो, जो पी डब्ल्यू बी डी है, फीमेल है या फिर एस सी एस टी वाले कैंडिडेट है उनके लिए ढाई सौ रुपये फ़ी थी और बाकी अदर कैटेगरी के लिए पाँच सौ रुपये फ़ी रखी गई थी। तो यहाँ पर रिफंड के बारे में बात हुई थी, जिन्होंने पाँच सौ रुपये पे किए हैं Group D आवेदन 2019 में तो उनके चार सौ रुपये रिफंड होने थे। लेकिन अभी तक एग्ज़ाम ये आपका फॉर्म आया था 2019 में, तो रिफंड की अब बात हुई है, अब से ये प्रोसेस स्टार्ट करने वाले हैं। किस प्रकार रिफंड होगा इस वीडियो में सारी जानकारी बताने वाला हूं, तो एंड तक बने रहेगा। तो फ़ी हो गई, जिनके S C S T female या फिर पी डब्ल्यू बी डी वाले कैंडिडेट हैं उनके पूरे के पूरे ढाई सौ रुपये है वो रिफंड हो जाएंगे। बाकी के चार सौ रुपये है उसमें भी, भी कुछ बैंक चार्जेस डिडक्ट होकर तीन सौ सत्तर पचहत्तर के आसपास आपके रुपये रिफंड होने के चांसेज हैं। तो इसके रिगार्डिंग ये एक नोटिस निकल के आया है, आप देख सकते हो, notice on refund of exam fee for C N R R C zero one oblique दो हज़ार उन्नीस इंग्लिश और हिंदी दोनों में नोटिस है और इसके लिए एक लिंक है वो भी आपकी दी गई है। ये लिंक एक्टिवेट होगी चौदह अप्रैल को सुबह दस बजे से और आप इस लिंक से क्या कर सकते हो, जैसे कि पहले पूरा नोटिस देख लेते हैं ताकि आपको पता चले किस प्रकार रिफंड प्रोसेस किया जाएगा। तो ये पूरा नोटिस है जिसमें बताया गया है कि आपकी जो Group D एग्ज़ाम है वो 17 अगस्त 2022 से 11 अक्टूबर 2022 तक कंप्यूटर बेस्ड एग्ज़ाम्स हुआ था और जो कैंडिडेट उस एग्ज़ाम में शामिल हुए हैं, ऐसा नहीं है जिन्होंने केवल फॉर्म डाला और एग्ज़ाम में नहीं गए हैं, एग्ज़ाम देने नहीं गए हैं, उन कैंडिडेट का रिफंड नहीं होगा। जो कैंडिडेट सीबीटी में शामिल हुए हैं उन सभी अभ्यर्थियों को रेलवे भर्ती बोर्ड परीक्षा शुल्क वापस करना शुरू कर दिया है और इसके लिए आपको एक फॉर्म भरना पड़ेगा, ऐसे शुल्क वापसी नहीं होगी। तो परीक्षा शुल्क की वापसी बैंक खाता विवरण अपडेट आपको करना होगा, क्योंकि फॉर्म आए हुए चार साल हो चुके हैं तो काफ़ी कुछ बदलाव हुए हैं आपके अकाउंट वगैरह में। तो आप देख सकते हो, इन्होंने भी बताया कि ऑनलाइन आवेदन भरते समय अभ्यर्थियों ने नियमानुसार परीक्षा शुल्क वापस करने हेतु Bank account डिटेल एवं आईएफएससी कोड सबमिट की थी। जब आपने फॉर्म भरा उस समय आपने रिफंड के लिए ये सारी अपनी डिटेल दी थी, उसके बावजूद उन्होंने बताया कि चार साल कंप्लीट हो गए हैं फॉर्म को जब आया था तब से अब तक। तो इस बीच उम्मीदवारों के खाते के विवरण में कई बदलाव हो सकते हैं। बैंक द्वारा खाता विवरण की जांच करते समय ये भी पाया गया कि एक ही खाता संख्या से बड़ी संख्या में भुगतान किए गए थे। मतलब ये हुआ एक Bank account है, बहुत से कैंडिडेट ने अपने फॉर्म में वही सेम Bank account है वो डाल दिया था। तो उस केस में विभिन्न बैंकों के विलय विलय भी हुआ, आईएफएससी कोड भी चेंज हुए। तो इन सभी कारणों के लिए जो Fees refund होने वाली है वो अभी आपको नया अपडेट करना पड़ेगा अकाउंट। तो सीबीटी में शामिल सभी उम्मीदवारों को अपने बैंक खाता विवरण प्रदान करने की सुविधा के लिए रेलवे भर्ती बोर्ड ने बैंक खाता विवरण अपडेट करने के लिए एक अवसर प्रदान करने का निर्णय लिया है। अब एक आपको चांसेस दिया जाएगा जो भी कैंडिडेट हैं Bank account में चेंजेज हुआ या फिर चेंजेज नहीं भी हुआ आपके, फिर भी आपको ये अपडेट करना होगा ताकि आपकी फ़ी रिफंड हो जाए जल्द से जल्द। तो रेलवे भर्ती बोर्ड की आधिकारिक वेबसाइट पर एक अपडेट बैंक खाता लिंक प्रदान किया जाएगा, तो वो लिंक मैं आपको टेलीग्राम चैनल पर डाल दूंगा। न्यू कैंडिडेट टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाना, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। तो दिनांक 14 अप्रैल से यानी कल से ही सुबह 10 बजे से 30 अप्रैल 2023 शाम 5 बजे तक ये लिंक एक्टिवेट रहेगा, जिसमें आप अपनी बैंक डिटेल फिल कर सकते हो। उम्मीदवारों को सलाह दी जाती है कोई भी परिवर्तन हो तो वे अपने बैंक खाते का विवरण अपडेट करने के लिए इस अवसर का उपयोग करें। नीचे उन्होंने बताया है उम्मीदवारों से ये सुनिश्चित करने के लिए अनुरोध किया जाता है कि सबमिट किया गया बैंक खाता संख्या और आईएफएससी कोड सही है। उन्हें सलाह दी जाती है वे इस सबमिट करने से पहले सावधानीपूर्वक जांच लें और बैंक खाता विवरण एवं आईएफएससी कोड देख लें। तो कल मैं इसका एक डेमो वीडियो भी बना दूंगा, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। ध्यान दिया जाए कि सबमिट करने के बाद अपडेट किए गए बैंक विवरण में संशोधन संभव नहीं होगा। जब आप यहां पर सबमिट कर देंगे, कल एक्टिव होगी लिंक, उसके बाद अपडेट नहीं कर सकते हो, कोई गलती हो जाती है तो, तो गलती मत करना। उम्मीदवारों द्वारा प्रस्तुत गलत विवरण के कारण धन वापसी में विफलता के लिए रेलवे भर्ती बोर्ड जिम्मेदार नहीं होगा। कल आपको कल से ही सही डिटेल अपडेट करनी है ताकि आपकी पूरी Fee refund हो जाए सही Bank account को देख डालते हुए। रेलवे भर्ती बोर्ड की सूचना दिनांक 13 अक्टूबर 2022 के रेफरेंस में प्रश्नों, उत्तरों, विकल्पों आदि से संबंधित आपत्तियों की समीक्षा के बाद वैसे अभ्यर्थी जिनके द्वारा उठाई गई आपत्ति सही पाई गई थी, जिनके द्वारा भुगतान की गई निर्धारित फीस वापस करने के लिए भी इसी अद्यतन बैंक विवरण का उपयोग किया जाएगा। जैसे कि आंसर की आई थी और आंसर की में आपके ऑब्जेक्शन रेज करने के लिए भी फ़ी ली गई थी, पर क्वेश्चन आपका चार्ज दिया गया था फ़ी। तो जो ऑब्जेक्शन एक्चुअल में रेलवे बोर्ड ने माना कि स्टूडेंट ने जो आपत्ति लगाई है वो सवाल में वाकई में गलती थी, आंसर में गलती थी और बाद में उसका आंसर वगैरह सवाल वगैरह चेंज हुआ, डिलीट हुआ या आंसर चेंज हुआ, उस केस में जो रियल क्वेश्चंस पर आपत्ति लगी है, जिनमें बदलाव हुआ है, डिलीट हुआ है, वो Fee refund होगी। वो भी जो आप अपडेट देंगे जिन्होंने आंसर की के लिए ऑब्जेक्शन रेज किया है, अभी जो Bank account में जो कल से आप अपडेट देंगे वो उसी अकाउंट में आपका वो फ़ी भी रिफंड हो जाएगा। बैंक विवरण सबमिट करने की अंतिम तिथि 30 अप्रैल है। रेलवे भर्ती बोर्ड के रिकॉर्ड से अभ्यर्थियों के विवरण के सत्यापन के बाद ही धन वापसी स्वीकार्य होगी। गलत, अपूर्ण और देर से दिए गए दावों को सरासर तौर पर खारिज कर दिया जाएगा। एक बैंक खाते में केवल एक रिफंड की ही अनुमति होगी। ऐसा नहीं है कि आपका Bank account आपके भाई के भी सेम लिंक कर रहे हो तो वो आप ध्यान देना, इंडिविजुअल प्रत्येक कैंडिडेट है वो एक Bank account ही लिंक होगा। ऐसा नहीं कि एक Bank account है एक से अधिक कैंडिडेट के साथ लिंक कर दिया, अपडेट कर दिया, उस केस में आपकी Fee refund नहीं होगी। बैंक विवरण सबमिट करते समय किसी तरह की कठिनाई के निवारण हेतु एक हेल्प डेस्क मेन्यू तथा गुम रजिस्ट्रेशन नंबर प्राप्त करने के लिए फॉरगेट रजिस्ट्रेशन नंबर मेन्यू भी उपलब्ध होंगे, तो वो कल से आपको मिल जाएंगे। जो कैंडिडेट भूल गए हैं, काफ़ी साल हो गए हैं, रजिस्ट्रेशन नंबर ऑब्वियस है भूल जाएंगे, तो वो भी देख सकते हो फॉरगॉट करके। तो सभी अभ्यर्थियों की सलाह दी जाती है कि अपडेट सूचनाओं के लिए रेलवे भर्ती बोर्ड की आधिकारिक वेबसाइट को नियमित रूप से आपको देखना है। इसके लिए टेलीग्राम से जुड़ सकते हो, जो भी अपडेट आती है वहाँ पर मिल जाती है। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, कमेंट सेक्शन में बताना आपका Railway Group D में सिलेक्शन हुआ है या फिर नहीं हुआ है, क्योंकि काफ़ी समय बाद से ये Group D का मैं अपडेट दे रहा हूँ। बाकी ये जो लिंक है ये आपको कल टेलीग्राम पर मिल जाएगी, ये लिंक मैं अपडेट कर दूंगा, अभी एक्टिवेट नहीं हुई है, कल से होगी दस ए एम से। उस समय अपन एक अलग से वीडियो डेमो के रूप में बता दूंगा किस प्रकार को आपको अपडेट करना, ताकि पूरी फीस चार सौ रुपये है वो रिफंड हो जाए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नए अपडेट के साथ। Bye bye.